असलाम लेकुम एजी कुकिंग शो के साथ हाजिर है उमीद है आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही होंगी आज हम चिकन पास्ता बना रहे हैं जो के बच्चे बहुत ही शौक से खाते हैं इससे पहले हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करें अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्र करें और घंटी के बड़न को दबाएं ताके जब भी कोई वीडियो अपलोड की जाए तो आपको सबसे पहले इसका पता चल जाए चिकन पास्ता बनाने के लिए जिन चीजों की जरूरत है वो यह है एक बाउल लिया है पास्ते का एक प्यारी हमने बॉनलेस चिकन लिया है एक अदद हरी मिर्च जिसे हमने दो के चॉक कर लिया है मसालो में हमने लिया है नमा कादे चाय का चम्मच उटीवी लाल मिर्च एक चाय का चम्मच इसी वी काली मिर्च एक चाय का चम्मच यह चप लिया है तीन खाने के चम्मच तीन अदद लसन के जवेलिया है इसे हमने नीगर लेंगे दो खाने के चम्मच, सोया सॉस लेंगे दो खाने के चम्मच, कुपिंग वाइन लेंगे वन फोर्थ कप, अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं, एक जग हम पानी शामिल करेंगे देख्ची में, पास्ता को सबसे पहले बॉयल करेंगे, उसके लिए हमन अब हम पानी को बॉयल करेंगे, पानी बॉयल हो गया है, अब हम इसमें पास्ता शामिल करेंगे, और इसे मिक्स कर लेंगे, बीस मिंट के लिए अब हम इसे पकाएंगे, बीस मिंट हो चुके है, पास्ता गल चुका है, अब हम इसे छान लेंगे, पास्ता एक दुष्से के अब हम इसके ओपर टैप वाटर से पानी डालेंगे आम नलका पानी डालेंगे अब हम इस पेक खाने का चम्माच कुखिंग और शामिल करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे देख्ची में कौटर कप आईल शामिल करेंगे आईल के अंदर लस्टन चॉप की आवश शामिल करेंगे लस्टन को फ्राई कर लेंगे लस्टन फ्राई हो गया है अब इसमें हम चिकन शामिल करेंगे इसे हम तब तक प्राई करेंगे जब तक चिकन का कलर चेंजना हो जाए अब इसमें हम कटेवर टिमाटर और हरी मिच शामिल करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे मुर्गी को पांच मिंट के लिए और भूनेंगे पांच मिंट हो गया है तिमाटर नरम हो चुके हैं अब हम इसमें मसाले शामिल करेंगे मसालों में हमने पिसीवी काली मिर्च, कुटीवी लाल मिर्च और नमक लिया है वो अब हम इसमें शामिल करेंगे नमक हमने आदा चाय का चम्मत लिया है क्योंकि हमने पास्ता वालते वे भी इसमें नमक शामिल किया था अब हम इसे मिक्स करेंगे इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और 2 मिंट के लिए भूनेंगे दो खाने का चम्मच सोया सॉस शामिल करेंगे दो खाने के चम्मच सिर्का शामिल करेंगे और इसे भून लेंगे लाओ केचप तोग स्मいきtum अब इसमें टुमैटो केचप चांल टुमैटो कैचप चाहем सरकें झाल शामिल कर सकते हैं हमने नैशनलिका लिया है टुमैटो केचप को forgiving कैचप करे conception मिक्स करें एक मिंट के लिए फ्राइ प्राइ करेंगे चिकन tuskin अब इसमें हम पास्ता शामिल करेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे पास्ता पक चुका है अब इसमें हम लिमू का रस शामिल करेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चिकन पास्ता त्यार है अब हम इसे सर्विंग डिश में निकालेंगे चिकन पास्ता त्यार है बच्चों के डिश बहुत पसंद है आप इसे ये बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं उमीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी अगर रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें जल्द ही किसी नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे अल्ला हापिस